विवेचना के पिछले अंक में हमने बताई थी भारत में चीनी मूल के लोगों के कैद होने की कहानी। आज नजर डालते हैं उन्नीस सौ बासठ में चीनियों ने कैसा सलूक किया था भारतीय युद्धबंदियों के साथ। विवेचना में अभिवादन स्वीकार करिए रेहान फ़ज़ल का। पहाड़ी रास्तों पर दो दिन लगातार चलने के बाद ब्रिगेडियर परशुराम जॉन दलवी को एक खुली सी जगह नजर आई। वो सबसे आगे चल रहे थे। उनके पीछे उनके सात साथी थे। वो ज्यों ही सकरे से रास्ते पर दाखिल हुए, उन्होंने अपने आप को एक चीनी इन्फेंट्री कंपनी के बीच पाया। उसी समय उन्होंने देखा कि करीब एक दर्जन बंदूकों की नालें उन्हें घूर रही हैं। ब्रिगेडियर दलवी ने अपनी घड़ी पर नजर डाली। 22 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ की सुबह के ठीक नौ बजकर बाईस मिनट हुए थे। वो और उनके साथ साथी चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के बंदी बन चुके थे। अब वो चेहरे पर चेचक के दाग वाले एक कड़क चीनी कैप्टन के रहम पर थे। ब्रिगेडियर दलवी अपनी किताब हिमालयन ब्लंडर में लिखते हैं, पिछले छियासठ घंटों से मैंने कुछ नहीं खाया था। मैं 10,500 फीट की ऊंचाई से ऊपर 18,500 फीट की ऊंचाई तक चढ़ा था और फिर 10,500 फुट नीचे एक जलधारा की तरह उतर आया था। मैं थक कर चूर हो गया था और भूखा था। मेरी दाढ़ी बढ़ी हुई थी। झाड़ियों के बीच चलते रहने और कांटेदार ढलानों पर फिसलने के कारण मेरे कपड़े तार-तार हो गए थे। ब्रिगेडियर दलवी को चीनियों ने तिब्बत में सेथांग कैंप में भारतीय सैनिकों से बिल्कुल अलग एकांतवास में रखा था। हमेशा महफिलों की शान रहने वाले दालवी कुछ दिनों में ही डिप्रेशन के शिकार हो गए थे। हफ्तों बाद उन्हें एक कलम और लिखने के लिए कुछ कागज दिए गए थे। उनके बेटे माइकल दलवी बताते हैं, खाने में उन्हें दिन के दोनों समय आलू दिया जाता था। हाँ, क्रिसमस की रात को उन्हें चिकन खाने को दिया गया था। उन्होंने वो चिकन चीनी सैनिकों के साथ बांटकर खाया था। महीने में एक बार उनके बाल काटे जाते थे। उनकी हजामत बनाने के लिए रोज एक नाई आता था। चीनियों को उन पर विश्वास नहीं था कि वो उन्हें खुद अपनी हजामत बनाने दें। अप्रैल उन्नीस सौ तिरसठ में सारे भारतीय युद्धबंदियों को बीजिंग शिफ्ट कर दिया गया।
चीनी सरकार की कोशिश थी कि उन बंदियों को मे डे की परेड में हथकड़ियों और बेड़ियों के साथ चीनी जनता को दिखाया जाए। ब्रिगेडियर दलवी के कड़े विरोध के बाद चीनियों ने यह विचार छोड़ दिया। ब्रिगेडियर दलवी की तरह कर्नल के के तिवारी इतने भाग्यशाली नहीं थे। बाद में मेजर जनरल बने कर्नल तिवारी ने अपनी मौत से पहले अपने पांडिचेरी के घर में उस लड़ाई को याद करते हुए मुझे बताया था।
गिर गया था मैं, बूटों से मारा, जूते से, राइफल बट से मारा। एक वुंडेड था जवान, उसके इंटेस्टाइन्स बाहर थे। उसने देखा कि मेरे को पहचाना उसने कि इंडियन है, तो मुझे कहता साहब पानी। तो मैं एकदम उठा उसको हेल्प करने के लिए कि वाटर बॉटल को मिल जाए। तो लेफ्टिनेंट टोंग ने मेरे को मारा राइफल बट से, you shut up, you feel stupid, who gives you order to do this, we know what to do. I said he is dying, can't you see?
एक चीनी अफसर ने मेरी वर्दी पर लगे रैंक को देख लिया था और वो मुझसे बहुत बेइज्जती से पेश आ रहा था। मेजर जनरल तिवारी ने मुझे आगे बताया, मुझे पहले दो दिनों तक एक अंधेरे और सीलन भरे कमरे में रखा गया। उसके बाद कर्नल रिक को मेरे कमरे में लाया गया, जो बुरी तरह से घायल थे। हमें नाश्ता सुबह सात से साढ़े सात बजे के बीच मिलता था। दोपहर के खाने का समय था साढ़े दस से ग्यारह बजे तक। रात का खाना तीन से साढ़े तीन बजे के बीच दिया जाता था। जिन घरों में हमें ठहराया गया था उनकी खिड़कियां और दरवाजे गायब थे। शायद चीनियों ने उनका इस्तेमाल ईंधन के तौर पर कर लिया था। जब हमें अंदर लाया जा रहा था तो हमने देखा कि वहां पुआल का एक ढेर लगा हुआ था। हमने चीनियों से पूछा कि क्या हम इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। उन्होंने हमारी गुजारिश मान ली। इसके बाद तो हमने उस पुआल को गद्दे के तौर पर भी इस्तेमाल किया और कंबल के तौर पर भी। चीनी जेलों में अपने दिनों को याद करते हुए मेजर जनरल तिवारी ने बताया कि चीनी अक्सर पब्लिक एड्रेस सिस्टम पर भारतीय संगीत बजाते थे। एक गाना बार-बार बजाया जाता था, वो था लता मंगेशकर का आजा रे मैं तो कब से खड़ी इस पार।
कब से खड़ी इस पार, ये अखियां थक गई पंथ निहार, आजा रे।
ये गाना सुनकर हमें घर की याद सताने लगती थी। हमें उस समय बहुत आश्चर्य हुआ जब एक दिन एक चीनी महिला ने आकर हमें बहादुर शाह जफर की कुछ गजलें सुनाई। शायद ये उर्दू बोलने वाली महिला लखनऊ में कई सालों तक रही होगी। उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में चीन ने भारत के 3942 युद्धबंदी बनाए थे, जबकि भारत के हाथ चीन का एक भी युद्धबंदी नहीं लगा था। भारत ने उन्नीस सौ इक्यावन में युद्धबंदियों से संबंधित जिनीवा समझौते पर दस्तखत किए थे, जबकि चीन ने जुलाई उन्नीस सौ बावन में इस समझौते को मान्यता दी थी। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय में प्रोफेसर रहे सुरेंद्र चोपड़ा ने Indian Journal of Political Science के अक्टूबर उन्नीस सौ अड़सठ के अंक में Sino Indian border conflict and the treatment of prisoner of war शीर्षक से एक लेख लिखा था, जिसमें उन्होंने चीन में रह रहे एक भारतीय युद्धबंदी को कहते हुए बताया, जिस दिन मुझे पकड़ा गया वहां मेरे साथ पंद्रह सोलह और घायल सैनिक थे। उनको डॉक्टरी सहायता की तुरंत जरूरत थी। वो दर्द में चिल्ला रहे थे, लेकिन चीनियों ने उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। किसी भी घायल को पहले 48 घंटों में खाने के लिए कुछ भी नहीं दिया गया। उनकी दर्द भरी अपील के बावजूद उन्हें पानी की एक बूंद तक नहीं दी गई। ये जिनीवा समझौते की धारा 12 और 15 का घोर उल्लंघन था। इसके अलावा वरिष्ठ अधिकारियों की हर जगह बेइज्जती की गई। एक वरिष्ठ अधिकारी ने एक हलफनामे में कहा, चीनियों ने हमसे बार-बार कहा कि अब हम अफसर नहीं रहे। उन्होंने हमारे जवानों से कहा कि उन्हें अपने अफसरों को सैल्यूट करने की कोई जरूरत नहीं, बल्कि उन्होंने जवानों को अपने अफसरों के प्रति असम्मान दिखाने के लिए बढ़ावा दिया। जब भी हमारे जवान हमें सैल्यूट करते, चीनी उन पर चिल्लाते और कहते कि इनमें और तुम में कोई फर्क नहीं है, ये भी तुम्हारी तरह युद्धबंदी हैं। इसका एकमात्र उद्देश्य था हमारे सैनिकों में अनुशासनहीनता को बढ़ावा देना। हमसे हमारे जवानों के सामने राशन, ईंधन और पानी उठवाया जाता और कैंप में झाड़ू लगाने के लिए कहा जाता। कुछ जवानों पर चीनियों की इस मुहिम का असर भी पड़ा।
दो राजपूत के मेजर ओंकारनाथ दुबे को नामका छू की लड़ाई में 16 गोलियां लगी थी। घायल हो जाने के बाद चीनियों ने उन्हें बंदी बना लिया था। उनके साथ 70 जवान लड़ रहे थे, जिसमें से सिर्फ 3 जीवित बचे थे। इस समय वाराणसी में रह रहे मेजर दुबे को तिब्बत में ल्हासा के पास मारमांग कैंप में युद्धबंदी के तौर पर रखा गया था। उन दिनों को याद करते हुए मेजर ओंकारनाथ दुबे बताते हैं, टूटे हुए घरों में ही अस्पताल बना दिया गया था। वो नाम का ही अस्पताल था। वहां एक्सरे की कोई सुविधा नहीं थी। वहीं मेरे शरीर से 15 गोलियां निकाली गई। जब मैं जनवरी 1963 में भारत वापस लौटा तो 16वीं गोली भारतीय सेना के डॉक्टरों ने निकाली।
कहने के लिए अस्पताल था, लेकिन हॉस्पिटल की फैसिलिटीज वहाँ कोई नहीं थी। अब इसी से अनुमान लगाइए कि हमारे ऑपरेशन करने के बाद जो गोलियां निकाला तो जो पट्टी और गाज होता था उसी को गर्म करके सुखा करके दोबारा इस्तेमाल करते थे।
मेजर दुबे आगे बताते हैं, हमें सोने के लिए एक चटाई दी गई थी जिस पर बिछाने के लिए बहुत पतला गद्दा दिया गया था।
जमीन पर सोते थे भाई, वहाँ चारपाई मिलने का सवाल नहीं था। मैट्रेस मिलती थी, वही बिछा लेते थे। एक बड़ी रजाई होती थी जिसमें चार पांच आदमी अपना पैर डाल करके इकट्ठा सोते थे। खाना तीन में तीन बार मिलता था। एक पहले ब्रेकफास्ट का खाना मिलता था, चाय नहीं मिलती थी भाई, भाई गुड़गुड़ टी मिलती, वो चाइनीज टी है उसका नाम। खाने में एक कटोरी चावल और लोकल जो वहाँ खाने की घास होती है उसकी सब्जी।
ब्रिगेडियर अमरजीत बहल 1962 में सेकंड लेफ्टिनेंट के पद पर काम कर रहे थे। ब्रिगेडियर बहल ने मुझे बताया था, हमारी सारी गोलियां खत्म हो गई थी, इसलिए हमें न चाहते हुए भी युद्धबंदी बनना पड़ा। चीनी सैनिकों ने मेरे सिर पर पिस्तौल का बट मारा और मेरी पिस्तौल छीन ली। फिर मुझे शेन ई युद्धबंदी शिविर में पहुंचाया गया। इस कैंप में करीब 500 युद्धबंदी थे। भारतीय जवान ही हमारा खाना बनाते थे। इसका एक फायदा मुझे ये हुआ कि मुझे सुबह-सुबह फीकी ब्लैक टी मिल जाती थी। खाने में हमें दोनों वक्त रोटी, चावल और मूली की सब्जी ही दी जाती थी। वहां हर समय गूंज रहा है चारों ओर हिंदी चीनी भाई भाई, ये गाना बजता रहता था। ये गाना सुन सुनकर हमारे कान पक गए थे।
ब्रिगेडियर बहल ने आगे कहा, युद्धबंदी के तौर पर सैनिकों के साथ सख्तियां भी होती हैं और मार पिटाई भी। मेरे साथ भी ऐसा हुआ।
सख्ती तो होती है, ज्यादती भी होती है, दो चार थप्पड़ वप्पड़ लगा देना तो नॉर्मल चीज है। और मैं तो यंग बॉय था, I could take it in the stride. और इंटेरोगेशन उनकी बड़ी अजीब की किस्म थी, थी। उनको इंडियन आर्मी के बारे में सब कुछ पता था। वो पूछते क्या थे कि आपके जवानों के साथ क्या रिलेशन है, आपके सीनियर ऑफिसर्स के साथ आपके कैसे रिलेशन है, जो हम हमेशा बोलते थे कि we are the best of friends, we are most cordial to each other. और इंटेरोगेशन में ऐसे ही सवाल पूछते थे, या वो हमें बतलाना चाहते थे कि we are stooges of Chinese American, which is wrong.
फिर वो दिन भी आया जब बहल और उनके साथियों को छोड़ने का ऐलान हुआ। बहल याद करते हैं, ये सुनकर हमें इतनी खुशी हुई कि समय काटे नहीं कटता था।
जब पता लगा कि हमको रिपेट्रिएट करने वाले हैं तो मैं यही कह सकता हूँ, उनको लगता था कि बस दुनिया की सारी खुशियां मेरे हाथ में आ गई हैं। हमें तकरीबन 20 दिन पहले बतला दिया गया था कि वी विल बी रिपेट्रिएटेड, और 20 दिन ये तकरीबन 20 महीनों की तरह गए। और हम लोग बुमला में रिपेट्रिएट हुए और उस वक्त उतर के भारत माता को चूमा और बोला, मातृभूमि ये देव दुर्लभा भारत भूमि हमारी, और कुछ नहीं बोला।
रेहान फ़ज़ल, बीबीसी, दिल्ली।